कभी तक जिनको डिस्क को है वो यही समझते हैं कि स्लिप डिस्क से एक बार होने के बाद वो कभी भी ठीक नहीं होगा ऐसा बिलकुल भी नहीं है हमारी ऐसामदानिया हमारी लापरवाई या हम उसके प्रति इतना जागरू के अवेर नहीं है बिकोज व दिस हम स्लिप डिस्क को ठीक नहीं कर पाते और लाइफ लॉग वो प्रॉब्लम आपको करी फॉरवर्ड होता रहता है चैलेंज है दोस्तों अगर आपने मेरी बात अच्छे से फॉलो करी है समझ पारे हो नहीं समझ पारे हो फिर से आप मुझे मेसेज किये पेंड कम कर पाएंगे और अगर विदाउट मेडिसिन के पेंड कम कर पारे हैं तो आप समझ लीजिए कि आप उस डिस्क पे जो प्रेशर था या वो डिस्क है उसको आप कम कर रहे हैं यहीं आपका जेन्मेंट फीडबेक है आपको कैसे पता लगे कि आप ठीक हो रहे हैं तो इसके लिए फीडबेक है कि आप जब मेडिसिन नहीं लेते हुए भी आप ठीक हैं अगर आप मेडिसिन के साथ ठीक है तो दोस्तों वह एक्शेक्ट फीडबेक नहीं होगा और फिर फिर उनको पेंड को छोड़ देते उर फिर उनको पीन आने लगता है तो सब लोगों को लगता है कि नहीं exercise से भी complete ठीक नहीं होता है लेकिन ये complete ठीक इसलिए नहीं हुआ क्योंकि ठीक होने की तरफ जाई रहाता आपका से पेन ही कम हुआता और आपने exercise विट्रॉल कर ले हैं दोस्तों इसके लिए में आपको एक motivational वीडियो और बढ़ाने जाऊंगा और उसमें दो चीजे आप ध्यान से समझें जो ही आप exercises करने के लिए जाते हैं आप शुरुआत में exercise करते हैं तो हम क्या सोचते हैं हमें feedback हैं 20 चाहिए हमें उसी समय रिजर्ट सही हैं क्योंकि हमारी tendency medicines वाली बनी हुई है जो ही medicine लिया और हमें आराप आना चाहिए हमें relax मिलना चाहिए तो दोस्तों ध्यान से समझें medicine आपको कैसे जो pain killers होते हैं वो कैसे आराम दिलाते हैं सिर्फ आपके जो pain killers होते हैं वो nervous system को suppress करते हैं यानि कि जहां आपको pain होता है उसको height कर देते हैं सिर्फ छपा देते हैं वो आपके pain को या उस problem को ठीक नहीं किया है तो इस tendency से इस mentality से आप बाहर आईए pain killer जब ही लेना चाहिए जब आपसे सहन नहीं हो रहा है हाँ ऐसा भी नहीं करना चाहिए कि आप रात को सो नहीं पा रहे हैं आपको बहुत जादा trouble हो रही है और आप pain killer यूज नहीं करने हैं कुछ medicines पे नहीं जा रहे हैं तो दोस्तों ऐसे conditions में आपको pain killer या medicines भी लेना चाहिए क्योंकि आप अगर सोवी नहीं पारें तो प्रोब्लम आपको और बढ़ेगा आप रिलेक्स नहीं हो पारें आप इदर से stress में तो प्रोब्लम और बढ़ सकता है इसलिए आपको pain killer एक्सराइस पर यूज करना है जब आपको तेज और आपको लेना ही चाहिए लेकिन आप चाहते है कि solve हो जाए इसके लिए आपको जो साब्दानिया बताई उसको फोलो करना है second number exercises को जो exercise आपको pain में आराम दिला रही है उनको आपको continue आगे की तरह बढ़ाना है second number आपको exercises को बीच में छोड़ना नहीं है अगर आपको लग रहा है कि उससे कुछ नहीं हो रहा है तो आप मुझे वार्टसप करें किसी भी तरीके का message करें आप उसमें मुझे पूछें कि sir अभी तक मेरा यहां जाके pain stop हो गया है लेगिन इसके आगे मुझे आराम नहीं मिल रहा है तो आगे का treatment बताया जाएगा यह वीडियो मुझे इसलिए बनाना पड़ा क्योंकि लोगों की इतनी queries है कि वो समझे नहीं पा रहे हमें क्या करना चाहिए दोस्तों आप अगर continue और यह समझने के लिए यह दोस्तों ऐसे मैंने cervical spondylitis के लिए या फिर neck pain के लिए भी recent में एक वीडियो डाला है उसमें भी मैंने आपको बहुत information देने की कोशिश की है उस वीडियो का main परपज है आप पहले समझे अगर आपको pain उस तरीकी कहार है तो उसका severity कौन से level का है या क्या वो अभिए सब्सक्राइब पर निए सब्सक्राइब आपको बहुत चीज़ के लिए अगे में ऊस वीडियो में ब्रिचल देखने आपको बहुत चीज़े समझ में आएंगे कि विडियो में यह सोझ करने की कुशिश किए कि क्यों यह हो जाता अधिक अमकों उसके जो मेरे पास आके मिलते हैं उनका यही सबसे अधा का पॉर्जे किस शुद्द हो दीजम हो गया सर्वाइकल Oui न Carolina do Zeta megati क्यों हो रहा है क्यों हो घ्रिंग कर सकते हैं बहुत इजी तरीके से मैंने उसमें समझा रखा है आप उसको देखें और फॉलो करें इस वोटी एक्साइज जिसके मैंने कुछ वीडियो बना रखें उसको आप अच्छे से देखेंगे और एक्साइज इस्टार्ट करेंगे आप ही अपने लेवल पर कैसे जज़ करेंगे कि एक्साइज ठीक है अगर आपको एक्साइज कर रहे हैं और उनमें 10-20% से ज्यादा नहीं होता है तो आप उसको कंटिन्यू रख सकते हैं और अगर एक्साइज का सेशन पूरा करने के बाद में आपको थोड़ा बहुत करने के बाद आपको ज्यादा पर मैसुस हो रहा है तो उन एक्साइज उसको आप उससे समय स्टॉप करेंगे देन मुझसे आप एडिटाए वार्टसप के तुरू या मेल करके कैसे भी पूछ सकते हैं कई लोगों की मेरे पास वेरी हैं जो मुझे रोज पूछते हैं किस दोस्तों इसमें आप अच्छे से समझिए शुरुवात में आपने क्या किया जो ही आपको एक्यूट पें था आपकुद बैड्रेस्ट पे चले गए अपने बैड्रिस्ट किया आप्टर डेट आपने मैडिसिंस ली तो उससे जो स्टार्टिंग इंफ्लामेशन है जो आपको अपने डेली लिविग एक्टिवटीज में आपको जो रोजाना के एक्टिवटीज है उसमें एड एड ओन करना था आपने नहीं किया और आप अपने पुराने तरीका जो काम करने खाता उसकर वापस आजाते हैं जो ही दोतिक मैंने कुछ समय निकलता है उस पे प् जुक्त करने के लिए कुछ नहीं किया तो अभी तक आप लोगों का डिस्क को या किसी भी प्रोब्लम को ठीक करने का में क्राइडीर यह लोगों ने बना रखा है सिर्क pain कम हो जाना यहां पर आपको focus करना चाहोंगा कि pain कम हो जाने से ही आपका वो डिस्क ठीक नहीं हुआ है इसको अच्छे से समझे pain कम होना बहुत अच्छी बात है pain कम होना चाहिए उसमें लेकिन उसके साथ ही आपको इसको मजबूत करने के लिए कुछ special treatment जिसको हम बोलेंगे spine care physiotechnics जरूर से follow करने ही चाहिए और जो भी exercises आपने follow की है शुरू से अपने level पे जिसको हम active exercises by the patient नाम से बोलते हैं जो आप घर पे करते हैं वो तो आपको continue रखना ही है लेकिन उसके बाद जब आप pain वाली stage से बाह और उसको हमेशा के लिए ठीक करने के लिए अपने बीज़ और जाप आप आप एक ही है